पर में कोरोना संक्रमन के चलते आमजन के जीवन में भी परिवर्तन हो रहा है मास्क, सेनिटाइजर का प्रियोग शहरों के साथ-साथ ग्रामीन क्षेत्र में भी अब रोजमरा की जरुवतों में सम्मिलित हो गया है वही जोदपुर के तिवरी में मनरेगा शमिको से कोरोना की रोजमरा जीवन शहली को लेकर बात की हमारे संभादाता सते इंद्र सिंगराज परोहित ने कोरोना वाइरस ने हर एक तरीके से लोगों के जन जीवन को प्रभावित किया है उसी कड़ी में देखे तो ग्रामेंट शेतर की जो मैलाएं हैं जो पूरू से उनके भी जीवन को विसेस तोर से प्रभावित किया है चाए सेनेटाइजेशन हो चाए मास लगाना हो अब उनके धैनिक जीवन का ये हिस्सा बन चुका है यह बात करें ग्रामेंट शेतर के मैलाओं की तो वो भी इस समय जो ग्रामेंट शेतर के अंदर नरेगा कार्या चल रहा है कैमरामें में वो दिखाएं कि जो मैलाएं हैं वो सब अपने चेरे पर मास लगा कर अपना काम करती हुई नजर आ रही है चाहिए यहां व्यवस्ता है बात कर तो सैनेटाइजेशन के इनके लिए अलग से व्यवस्ता की गई है एवन टीवी ने सामाधिक सरोकार निबाते हुए कुछी दिन पहले यह मुद्दा प्रमुकता से उठाया है ताकि जो नरेगा में मैलाएं काम कर रही है उनके लिए भी सेनेटाइजेशन की व्यवस्ता हो मास की व्यवस्ता हो और यह मैला हैं इनके लिए वो इसको भी स्विकार करते हुए कारियो जूट वी ए कुछ नरेगा सरमिक मेरे साथ है भूंures से बात पर आजके वह क्या कहते हैं क्या करें कि कुछ मारती माक्स थी करें एक ही आपने साथ परनुं से भी जानते हैं मास वगरह उंको सिख्ली पार अभावती सविदाउं लेकिन इसमार तो लगता है जैसा कि आपने सुना मैलाओं का कहना है कि जैसे राजस्थान परिवेश में गुंगट है जो आम बात है गुंगट भी हमारे लिए मास के तोर पर कारे करता था लेकिन अब जो जीवन से लिए परिवर्तित हुई है उसमें मास्क और सेनेटाइज सिंग के साथ सितन्द सिंग रासफुई तेवन्टी